Hello friends, welcome to our YouTube channel Brain for Code Learning. तो आज का जो हमारा टॉपिक है iOS application development के अंदर, वो है किस तरीके से हमने एक सिंपल लाइन को ड्रॉ करना है with the help of U I Bezier path, और उसके साथ हम सी ए शेप लेयर जो है वो यूज़ करेंगे। तो काफ़ी सिंपल एग्जांपल है और काफ़ी इजी एग्जांपल है, मगर हमारा जो मेन फोकस रहेगा वो रहेगा UIBezierPath के ऊपर। तो चलिए आ, मेरे पास सिमुलेटर के अंदर एक लाइव रनिंग एग्जांपल है। पहले मैं इसकी आपको वर्किंग दिखा देता हूँ, फिर मैं आपको दिखाऊंगा कैसे आप बड़े ही इजी एंड सिंपल वे के साथ इस तरीके की जो एग्जांपल्स हैं वो अपनी iOS devices के लिए Xcode के अंदर स्विफ्ट लैंग्वेज की हेल्प के साथ डेवलप कर पाएंगे। चलिए यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे पास एक लाइव रनिंग एग्जांपल है जिसमें मैंने एक बटन क्रिएट किया हुआ है जिसके ऊपर लिखा है ड्रॉ लाइन, और इसका कलर आप देख सकते हैं, मैंने बैकग्राउंड कलर जो बटन का है वो येलो किया हुआ है। और जैसे ही मैं इस बटन के ऊपर क्लिक करता हूं तो आप देख सकते हैं ऊपर एक लाइन जो है वो ड्रॉ हो चुकी है, रेड कलर की लाइन। बेसिकली इसको मैंने UIBezierPath की हेल्प के साथ यहाँ पे ड्रॉ किया है। और UIBezierPath का जो भी आपने कस्टम शेप को ड्रॉ करना होता है तो उसके लिए आपको कोई ना कोई यहाँ पे एप्लीकेशन के अंदर कोर ग्राफिक कंटेक्स्ट की ज़रूरत पड़ती है। तो आपके पास जो सी ए शेप लेयर ऑब्जेक्ट है ये हमें कोर ग्राफिक कंटेक्स्ट जो है वो प्रोवाइड करता है। तो चलिए फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की एग्जाम्पल। प्रैक्टिकली आपने देख लिया किस तरीके से एग्जाम्पल वर्क करती है। बड़ी सिंपल एग्जाम्पल है। इसमें हमने UIBezierPath की हेल्प के साथ एक सिंपल लाइन ड्रॉ करनी है ताकि आपको जो बेसिक कंसेप्ट है UIBezierPath का एंड सी ए शेप लेयर का जो बेसिक फंक्शन है वो आपको पता चल पाए iOS application के अंदर। तो प्रैक्टिकली इस एग्जाम्पल को इम्प्लीमेंट करने से पहले मैं आपको थ्योरी के रिलेटेड जो इम्पोर्टेंट टर्म्स हैं वो आपको बताना चाहता हूं, क्योंकि आपको पता ही है जितने भी वीडियो ट्यूटोरियल्स मैं अपने चैनल के ऊपर अपलोड करता हूं, प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंटेशन से पहले मैं आपको थ्योरी के रिलेटेड जो इम्पोर्टेंट टर्म्स एंड कंसेप्ट्स होते हैं वो ज़रूर बताता हूं, ताकि आप गूगल पे इन टर्म्स को सर्च करके इनके बारे में और भी जो नॉलेज है वो गेन कर पाएँ। तो सबसे पहला जो हमारे पास यहाँ पे टर्म है वो है सी ए शेप लेयर।
तो इसके बारे में पहला पॉइंट ये है कि iOS के अंदर हर एक व्यू में एक सी ए लेयर होती है जिसको हम यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी सारी कस्टमाइज्ड या फिर मल्टीपल लेयर्स को इसके ऊपर हम आ, या इसके इनसाइड या कह सकते हो कि रैप कर सकते हैं सी ए लेयर को काफ़ी सारी डिफरेंट लेयर्स के साथ, ताकि हम डिफरेंट डिफरेंट शेप्स जो हैं वो यहाँ पे इम्प्लीमेंट कर पाएँ। अब बात करते हैं सेकंड पॉइंट की। इसमें बताया गया है कि जो सी ए शेप लेयर है वो बेसिकली सी ए लेयर की ही एक सब क्लास है। अब बात करते हैं तीसरे पॉइंट की। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जिस तरीके से you I view के ऊपर आप मल्टीपल चाइल्ड you I view जो है वो डाल सकते हैं, उसी वे के साथ iOS के अंदर एक पेरेंट लेयर होती है हर एक व्यू के लिए, जिसको हम यूज़ कर सकते हैं ताकि आप सेपरेट लेयर्स शेप्स के लिए जो कि डिफरेंट होंगी उनको यूज़ कर सकते हैं और उन्हें ऐड कर सकते हैं अपनी मेन लेयर के ऊपर। अब चौथे पॉइंट पे चलते हैं। जो सी ए शेप लेयर ऑब्जेक्ट है उसको हम यूज़ कर सकते हैं एक कोर ग्राफिक कंटेक्स्ट की तरह, ताकि हम शेप्स को यूआई बेजियर की हेल्प के साथ इम्प्लीमेंट करके इनके थ्रू जो है वो शो करवा पाएँ। यूआईBezierPath को आप एक अनदर वे के साथ भी यूज़ यूज़ कर सकते हैं, जिसमें आप आ, किसी भी यूआई व्यू का जो ड्रॉ मेथड है उसको ओवरराइड करते हैं। मगर ये वाला जो मेथड है ये हम अगली वीडियो के अंदर आपको बताएंगे। आज की वीडियो के अंदर हम जो सी ए शेप लेयर की हेल्प के साथ यूआईBezierPath को कैसे यूज़ करते हैं वो बताएंगे। अब हमारे पास जो सेकंड कंसेप्ट है या जिसे सेकंड टर्म कह सकते हैं आप, वो है uibezierPath. तो एक ऐसा पाथ है जो मिला हुआ है, स्ट्रेट लाइन भी होंगी इसमें, कर्व्ड लाइन भी होंगी, काफ़ी सारे सेगमेंट्स होंगे जिसको हम रेंडर करेंगे, दिखाएंगे कस्टम व्यू के ऊपर। कहने का मतलब एक uibezierPath की हेल्प के साथ आप काफ़ी डिफरेंट शेप्स जो हैं वो इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। जैसे आप रेक्टेंगल ड्रॉ कर सकते हैं, सर्कल ड्रॉ कर सकते हैं, हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल लाइन, किसी भी तरह की जो शेप्स हैं वो आप इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। और जो uibezierPath है ये काफ़ी सिंपल एंड एफिशिएंट क्लास है ताकि आप शेप्स को ड्रॉ कर पाएँ स्विफ्ट की हेल्प के साथ, जिन्हें आप प्लेस कर सकते हैं सी ए शेप लेयर के ऊपर। क्योंकि हमने पहले ही कहा था कि जो सी ए शेप लेयर है वो बेसिकली एक कोर ग्राफिक कंटेक्स्ट है जिसकी हेल्प के साथ हम कोई भी कस्टम शेप जो है वो ड्रॉ कर सकते हैं iOS की एप्लीकेशन के अंदर।
तो फ्रेंड्स, ये थी थ्योरी के रिलेटेड एक दो टर्म्स जो आपके लिए जानना काफ़ी इंपॉर्टेंट था। अब हम प्रैक्टिकली इस एग्जांपल को इम्प्लीमेंट करेंगे। उसके लिए सबसे पहले इस प्रोजेक्ट को मैं स्टॉप कर देता हूँ, इस प्रोजेक्ट पूरे को मैं क्लोज़ कर देता हूँ। एक नए प्रोजेक्ट के साथ हम शुरुआत करते हैं। Xcode के अंदर एक नया प्रोजेक्ट इम्प्लीमेंट करेंगे। अब हमने यहाँ पे सिंगल व्यू एप्लीकेशन जो है वो डेवलप करनी है। चलिए नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। अब हमने प्रोडक्ट नेम के अंदर आज की एग्जांपल का जो भी नेम आप देना चाहते हैं वो यहाँ पे दे सकते हैं। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ इस तरीके से with C A shape layer basic. चलिए बाकी सेटिंग्स आपने डिफ़ॉल्ट रहने देनी है। जो लैंग्वेज हम यूज़ करेंगे वो हम करेंगे स्विफ्ट। अब हमने नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब आपने अपने लैपटॉप के अंदर कहीं पे भी जहाँ के जहाँ पे भी आपको अच्छा लगे एक फोल्डर क्रिएट कर लें। तो मैंने इस तरीके से एक फ़ोल्डर जो है वो क्रिएट कर दिया है। चलिए इस फोल्डर के अंदर पूरे का पूरा प्रोजेक्ट क्रिएट कर देते हैं और आप देख सकते हैं आ, मैंने फोल्डर के अंदर पूरा प्रोजेक्ट जो है वो क्रिएट कर दिया है। अगर मैं आपको बिल्ड सेटिंग्स के अंदर दिखाऊं तो जो स्विफ्ट का वर्जन है वो है फाइव, और अगर बात करें Xcode की ये है टेन पॉइंट टू पॉइंट वन, और मेरे पास जो लैपटॉप है ये है मैकबुक एयर। अगर आपके पास Xcode का हायर वर्जन है तब भी आप इस एग्जाम्पल को इसी वे के साथ ईजिली डेवलप कर पाएंगे। चलिए फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर आप इस चैनल के ऊपर नए हैं, चैनल की वीडियो पहली बार देख रहे हैं, तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल के ऊपर हम डेली प्रोग्रामिंग के रिलेटेड जो वीडियो ट्यूटोरियल्स हैं उनके जो सबसे बढ़िया मेथड्स हैं वो अपलोड करते रहते हैं, जिससे आपको प्रोग्रामिंग सीखने और समझने में काफ़ी हेल्प मिलेगी। और इन केस कहीं पे भी आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमें यूट्यूब की वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं या फिर हमें डायरेक्टली ईमेल भेज भेज सकते हैं। हम कोशिश करेंगे आपकी जो भी क्वेरी होगी उसका जो सोल्यूशन है वो जितनी जल्दी हो सके आपको दे पाएँ। अब हमने मेन डोर स्टोरी बोर्ड में जाना है और अपना जो ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस आज की एप्लीकेशन के लिए वो यहाँ पे रेडी करना है। तो वो बड़ा सिंपल है। हमने इस ऑब्जेक्ट लाइब्रेरी के थ्रू एक बटन को यहाँ पे इस तरीके से सर्च करना है और इसे ड्रैग एंड ड्रॉप करना है अपने स्टोरी बोर्ड के ऊपर। अब हमने यूटिलिटी पैन के अंदर यहाँ पे एट्रीब्यूट इंस्पेक्टर के अंदर आ, इसका जो कलर है, बैकग्राउंड कलर है इस बटन का, वो आप अपने अकॉर्डिंगली कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे येलो कर दिया है और इसको मैं इस तरीके से माउस की हेल्प के साथ ड्रैग एंड ड्रॉप करूँगा, थोड़ा सा ड्रैग करूँगा ताकि इसकी विड्थ एंड हाइट जो है वो मैं अपने अकॉर्डिंगली सेट कर पाऊँ। अब हमने इस बटन की जगह पे लिखना है ड्रॉ लाइन इस तरीके से, और इसका फॉन्ट मैं इंक्रीज़ कर देता हूँ, आप अपने अकॉर्डिंगली कर सकते हैं। स्टाइल मैं इसका बोल्ड कर देता हूँ यहाँ से।
और इसका जो टेक्स्ट कलर है वो मैं ब्लैक कर देता हूँ। चलिए अब हमने इस बटन के ऊपर जो कंस्ट्रेंट्स हैं वो ऐड करने हैं, तो उसके लिए मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, ऐड कंस्ट्रेंट्स आइकॉन पे क्लिक करता हूँ, बॉटम, लीडिंग, ट्रेलिंग और इस तरीके से इसकी जो हाइट है वो हमने सेट करनी है। चलिए इसको मैं ऐड कर देता हूँ एज ए कंस्ट्रेंट। तो आप देख सकते हैं कंस्ट्रेंट्स मेरे जो हैं वो ऐड हो चुके हैं इस बटन के ऊपर। अब हमने इस बटन का जो आई बी एक्शन है वो क्रिएट करना है ताकि यूज़र जैसे इस बटन के ऊपर क्लिक करें तो कोई ना कोई कोड हम एग्जीक्यूट करवाएंगे जिसकी हेल्प के साथ हम जो लाइन है उसको ड्रा कर पाएँ। तो उसके लिए आई बी एक्शन क्रिएट करने के लिए मैं अपना जो फेवरेट मेथड है असिस्टेंट एडिटर, उसी की हेल्प लूँगा। तो चलिए यहाँ पे दो सर्कल ज्वाइन किए हुए हैं, मेरे माउस का कर्सर देखिए, इस पर क्लिक करना है। साइड वाले पैनल्स को मैं हाइड कर देता हूँ ताकि आप यहाँ पे क्लियरली देख पाएँ। बाय डिफ़ॉल्ट जो क्लास यहाँ पे ओपन हुई है वो है व्यू कंट्रोलर क्लास। तो इसमें आपने व्यू did load के बाद यहाँ पे आई बी एक्शन जो है वो क्रिएट करना है। उसके लिए इस बटन को सिलेक्ट करते हैं, कीबोर्ड पे कंट्रोल की को प्रेस करते हुए इसे इस तरीके से आपने ड्रैग एंड ड्रॉप करना है और यहाँ पे आप कोई भी आई बी एक्शन का नेम जो है वो आप दे सकते हैं। मैंने इस तरीके से ड्रॉ लाइन जो है उसका नेम लिया है और इसे कनेक्ट कर देते हैं। अब आप देख सकते हैं आई बी एक्शन यहाँ पे हमारा बन चुका है। अब हमने कोडिंग करनी है, तो कोडिंग करने के लिए फिर से स्टैंडर्ड एडिटर में चलते हैं। साइड वाले पैनल्स को मैं अनहाइड करता हूँ और एक बार व्यू कंट्रोलर क्लास को यहाँ पे सेव कर देता हूँ ताकि जो आई बी एक्शन है वो कोडिंग में यहाँ पे रिफ्लेक्ट कर पाए उसकी इम्प्लीमेंटेशन। फिर से साइड वाले पैनल्स को हाइड करते हैं। अब हम अपनी जो मेन कोडिंग है U I Bezier path and C A shape layer को क्रिएट करने की वो करेंगे। आपको यहाँ पे मैं एक टिप बताना चाहता हूँ कि जब भी आपने you I Bezier path को यूज़ करना है तो उसको कहीं ना कहीं प्लेस करना पड़ेगा आपको, तो उसके लिए आपको कोर ग्राफिक कंटेक्स्ट की ज़रूरत पड़ेगी। तो सी ए शेप लेयर एक काफ़ी अच्छा क्लास है जिसकी हेल्प के साथ आप कोर ग्राफिक कंटेक्स्ट जो है वो क्रिएट कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले एक यहाँ पे लेयर नाम का एक यहाँ पे कांस्टेंट लेते हैं। किस क्लास का ऑब्जेक्ट होगा ये, C A shape layer class का। चलिए अब हमने एक और यहाँ पे बेजियर पाथ नाम का जो ऑब्जेक्ट है वो क्रिएट करना है U A Bezier path class की हेल्प के साथ। अब हमने यहाँ पे जो बेजियर पाथ है उसकी शुरुआत करनी है तो लाइन ड्रॉ करने के लिए हमें सबसे पहले पर्टिकुलर पॉइंट पे जाना पड़ेगा। तो उसके लिए यहाँ पे हम सी जी पॉइंट के थ्रू x and Y की वैल्यू बताते हैं। तो मैं यहाँ पे x की वैल्यू टेन कर देता हूँ, y की वैल्यू फिफ्टी कर देता हूँ। x की वैल्यू हॉरिजेंटली बढ़ती है और y की वैल्यू वर्टिकली बढ़ती है। तो यहाँ पे अब हमने पॉइंट बता दिया है कि कहाँ से लाइन हमने शुरू करनी है। अब हम बेजियर पाथ के थ्रू एक लाइन ऐड करेंगे। किस पॉइंट तक लाइन जाएगी वो पॉइंट हमने बताना है, क्योंकि हमने starting point and ending point दोनों ही बताने हैं। तो स्टार्टिंग पॉइंट हमने बता दिया है टेन, एक्स की वैल्यू टेन, वाई की वैल्यू फिफ्टी। अब हमने नेक्स्ट पॉइंट बताना है ताकि इन दोनों पॉइंट्स के बीच में एक लाइन ड्रॉ हो पाए। तो x की वैल्यू वन फिफ्टी कर देता हूँ और y की वैल्यू थ्री हंड्रेड कर देता हूँ। अब हमने जो सी ए शेप लेयर थी उसमें जो हमने यहाँ पे बेजियर पाथ क्रिएट किया है उसको ऐड करेंगे इस तरीके से, डॉट सी जी पाथ के थ्रू कन्वर्ट करेंगे। अब हमने लेयर का जो भी कलर, लाइन का जो भी कलर आप यूज़ करना चाहते हैं ड्रॉ करने के लिए, वो आप स्ट्रोक कलर के थ्रू जो है वो कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे रेड कलर जो है वो इस तरीके से ले लिया है, एज ए स्ट्रोक कलर की प्रॉपर्टी यहाँ पे मैंने सेट की है। और अब हमने लेयर के थ्रू उसकी जो लाइन विड्थ है, कहने का मतलब जो लाइन हमने ड्रॉ करनी है उसकी विड्थ कितनी हो वो हम यहाँ पे लाइन विड्थ प्रॉपर्टी के थ्रू बता सकते हैं। अब हमने जो सी ए शेप लेयर वाला ऑब्जेक्ट है उसको ऐड करना है व्यू की लेयर के ऊपर। तो यहाँ पे ऐड कर देते हैं self dot view dot layer dot add sub layer, और कौन सी लेयर, जो लेयर वाला ऑब्जेक्ट था वो ऐड करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने कोडिंग कर दी है। कोडिंग आपने देखी कितनी सिंपल है। सबसे पहले हमने एक ऑब्जेक्ट लिया C A shape layer class का, ताकि हमें उसे उसे as a core graphic context की तरह यूज़ कर पाएँ। अब हमने क्योंकि एक लाइन ड्रॉ करनी है तो वो भी एक शेप ही है, तो उसके लिए हमने UIBezierPath का एक ऑब्जेक्ट लिया है, उसकी हमने स्टार्टिंग पॉइंट बताया है और उसके बाद में हमने एक पॉइंट और बताया है लाइन ऐड करने के लिए। अब इन स्टार्टिंग एंडिंग पॉइंट के बीच में एक लाइन ड्रॉ होगी और अब हमने जो सी ए शेप लेयर है उसको UIBezierPath का जो शेप है वो ऐड किया है, वो असाइन किया है। अब हमने जो स्ट्रोक कलर है उसकी प्रॉपर्टी सेट की है ताकि लाइन का कलर हम बता पाएँ। अब हमने लाइन की जो विड्थ है वो बताई है यहाँ पे, और लास्ट में हमने व्यू की लेयर के ऊपर ये जो सब लेयर है जो कस्टम शेप को ड्रॉ करेगी वो हमने ऐड कर दी है। तो चलिए कोडिंग हमारी बिल्कुल रेडी है। आप चाहें तो यहाँ पे वीडियो को पॉज करके इसकी कोडिंग जो है वो नोट डाउन कर सकते हैं। अब हमने फिर से साइड वाले पैनल्स को अनहाइड किया, इसको मैं एक बार सेव करता हूँ और इस एप्लीकेशन को अब हम बिल्ड एंड रन करके देखते हैं कि सिमुलेटर के अंदर ये किस तरीके से वर्क करती है। तो इसको मैंने बिल्ड एंड रन कर दिया है। आप देख सकते हैं प्रोसेसिंग मेरी जो है वो शुरू हो चुकी है और एप्लीकेशन विदाउट एनी एरर उसका जो बिल्ड है वो सक्सीड हो चुका है। अब देखिए एप्लीकेशन हमारी जो है वो यहाँ पे सिमुलेटर में रन हो चुकी है। अब हमारा जो ग्राफिक्स you I graphics हैं वो बिल्कुल सही हैं इस एप्लीकेशन के। अब हमने इस एप्लीकेशन को टेस्ट करना है, तो उसके लिए इस ड्रॉ लाइन वाले बटन के ऊपर हम क्लिक करते हैं और जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूंगा आप देख सकते हैं एक लाइन हमारी जो है वो ड्रॉ हो चुकी है। तो कलर भी लाइन का रेड है, विड्थ इसकी वन है और स्टार्टिंग एंड एंडिंग पॉइंट आप देख सकते हैं। अब मैं थोड़ा सा यहाँ पे चेंज करता हूँ, जो x की वैल्यू स्टार्टिंग वो हंड्रेड कर देता हूँ, y की वैल्यू वन फिफ्टी कर देते हैं, यहाँ पे x की वैल्यू हम कर देते हैं टू फिफ्टी और y की वैल्यू यहाँ पे कर देते हैं फोर हंड्रेड और कलर जो है वो यहाँ पे कर देते हैं ब्लू। अब यहाँ पे विड्थ जो है वो मैं इंक्रीज़ कर देता हूँ, थ्री कर देता हूँ। अब इसको सेव करते हैं और एक बार इसको बिल्ड एंड रन करते हैं और देखते हैं जो हमने चेंजेस किए हैं वो किस तरीके से रिफ्लेक्ट करती हैं एप्लीकेशन के अंदर। हमने स्टार्टिंग एंडिंग पॉइंट थोड़ा सा यहाँ पे डिफरेंट किया है, तो आप देखिए जैसे ही मैं ड्रॉ लाइन वाले बटन पे क्लिक करता हूँ और देखिए लाइन किस तरीके से ड्रॉ हुई है, डिफरेंट कोऑर्डिनेट्स कोऑर्डिनेट्स पे हुई है और आप एक्स वाई की वैल्यू स्टार्टिंग और एंडिंग यहाँ पे देख सकते हैं। कलर इसका जो है वो ब्लू हो चुका है और लाइन थोड़ी सी थिक हो चुकी है क्योंकि मैंने लाइन विड्थ की जो वैल्यू है वो यहाँ पे बढ़ा दी है। तो फ्रेंड्स ये थी हमारी आज की एग्जांपल जिसमें आपने सीखा कैसे आप कस्टम शेप जो कि बेसिक लाइन थी वो ड्रॉ कर सकते हैं with the help of U I Bezier path and C A shape layer. तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कीजिए। अगर और भी वीडियोस हमारे चैनल के ऊपर आप इसी तरीके से देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए ताकि जैसे ही हम कोई नई वीडियो अपने चैनल के ऊपर अपलोड करें तो उसका जो नोटिफिकेशन है उसी टाइम पे आपके पास जो है वो पहुंच पाए। तो चैनल के साथ बने रहिए, वीडियोस देखते रहिए, प्रोग्रामिंग सीखते रहिए। Thanks friends for watching our videos. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर किसी नए टॉपिक के साथ। तब के लिए बाय बाय।